स्वागत है आपका prime time india में, मैं हूं shakeel bagmare. आइए देखते हैं prime time में आज क्या है खास। Owaisi Ne Diya Couhanke Ko Jawab, एक रुपए का जुर्माना, सुप्रीम कोर्ट ने सुनाई सजा। सरकारी मुलाजिम वक्त से पहले किए जा सकते हैं रिटायर्ड, केंद्र सरकार ने जारी किया सर्कुलर। देश में कोरोना के हालात और जानते हैं आज क्या हुआ है खास। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। Owaisi Ne Diya Couhanke Ko Jawab, जामिया मिल्लिया यूनिवर्सिटी के यूपीएससी रिजल्ट पर उंगली उठाते हुए सुदर्शन news पर नौकरशाही जहाज चलाने वाले सुरेश चव्हाणके को मुंह तोड़ जवाब देते हुए असदुद्दीन Owaisi ने कहा कि जोकर देश में नफरत फैला रहे हैं। कितनी नफरत है मुसलमानों के लिए। चव्हाणके कह रहे हैं कि मुसलमान अगर आईएएस और आईपीएस में जा रहे हैं तो वो जहाद है। कितनी गंदी सोच है इस जोकर की। ये चाहते हैं कि मुसलमान एजुकेशन हासिल ना करें, अब इसको जहाद से जोड़ रहे हैं। ये जोकर कह रहा है कि मुसलमान इतनी संख्या में सिविल सर्विस में जा रहे हैं तो वो सिविल सर्विस का जहाद है। और इसने पीएम मोदी को ट्विटर हैंडल से टैग किया है। इससे मालूम होता है कि इसका करीबी ताल्लुक आरएसएस से है और वो कहता है कि मुसलमान इतनी तादाद में आईपीएस ऑफिसर बन रहे हैं, वो जहादी हैं। कहता है कि सोचो अगर तुम्हारे ज़िले का अफसर अगर मुसलमान होगा तो हमारा क्या होगा। आठ सौ उनतीस लोग सिविल सर्विस में क्वालिफाइड हुए हैं, जिसमें सिर्फ इकतालीस लोग ही मुसलमान हैं। जामिया मिल्लिया इस्लामिया में आईएएस और आईपीएस का जो कोचिंग सेंटर है उसमें से तीस लोग क्वालिफाइड हुए हैं, जिसमें से सोलह मुसलमान हैं और चौदह मेरे हिंदू भाई हैं। तो क्या ये हिंदू भाई जहादी है? इसके बयान से मालूम होता है कि इसकी सोच हिंदुत्व की आइडियोलॉजी में डूबा हुआ है। और इस जोकर को इतना गुस्सा इसलिए है कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया देश का नंबर वन तालीमी इदारा है। खुद मोदी सरकार ने भी ये माना है। इससे सिर्फ नफरत इस बात की है कि मुसलमान कैसे तालीम हासिल कर रहे हैं। और Owaisi ने तमाम लोगों से अपील करके कहा है कि इन ताकतों को अगर जवाब देना है तो अपने बच्चों को खूब पढ़ाएं, चाहे वो लड़का हो या लड़की। हमें और कोशिश करके यूपीएस में अपनी तादाद को बढ़ानी है। हम देश को और देश के सेकुलर ढांचे को मजबूत बनाना है।
कहा असदुद्दीन ओवैसी ने। कहते हैं तालीम जानवर को भी इंसान बना देती है, इसीलिए हर हाल में तालीम हासिल करना ज़रूरी है। चव्हाणके जैसे लोग हर दौर में आते रहते हैं जो समाज में नफरत फैलाने की सिवा कुछ नहीं करते हैं। अब ऐसे लोगों की तादाद थोड़ी ज़्यादा बढ़ गई है, मगर वक्त बड़ा ही जादूगर होता है। ऐसे लोग एक दिन दूसरों के लिए खोदे गए गड्ढे में खुद ही एक दिन गिरकर ख़त्म हो जाते हैं। प्रशांत भूषण को एक रुपए का जुर्माना, सुप्रीम कोर्ट ने सुनाई सजा। जैसे कि आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट और जजों की तौहीन मामले में वकील प्रशांत भूषण को कोर्ट से माफ़ी मांगने के लिए कहा गया था, मगर उनके साफ इनकार के बाद सुप्रीम कोर्ट ने प्रशांत भूषण पर एक रुपए के जुर्माने की सज़ा सुनाई है। उन्हें ये जुर्माना 15 सितंबर तक अदा करना होगा। जुर्माना ना अदा करने की सूरत में इन्हें तीन महीने तक की सज़ा और तीन साल तक वकालत ना करने पर पाबंदी लगाई दी जाएगी। तिरसठ साल प्रशांत भूषण को उनके दो ट्वीट के लिए तौहीन अदालत का मुजरिम माना गया है। सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि भूषण के ट्वीट ने सुप्रीम कोर्ट के विकार को बिगाड़ा है। अदालत ने फैसला सुनाते हुए कहा कि किसी को भी अदालत की विकार को गिराने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। प्रशांत भूषण को अपने बयानात पर माफ़ी मांगने के लिए वक्त दिया गया था, मगर वो अपनी हट धर्मी पर कायम रहे। वाज़ेह रहे कि कोर्ट ने भूषण को अपने बयानात पर दोबारा गौर करने और कोर्ट से माफ़ी मांगने के लिए 24 अगस्त तक का वक्त दिया था, मगर प्रशांत भूषण ने माफ़ी मांगने से साफ इनकार कर दिया था। इसके चलते अटॉर्नी जनरल के कहने पर भूषण के कानूनी मैदान में दिए गए उनकी खिदमत को मद्देनज़र रखते हुए उन्हें आज ये छोटी सजा सुनाई है। लगता है अब वक्त बदलने लगा है। एक वकील ने आज सुप्रीम कोर्ट को मजबूर किया है कि वो माफ़ी नहीं मांगेगा, क्योंकि उन्होंने कोई गलत काम नहीं किया है और कोर्ट ने भी उन्हें बार बार मौका दिया, मगर कोर्ट प्रशांत भूषण को झुका नहीं सका। आज फैसले के बाद प्रशांत भूषण ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो एक रुपया जुर्माना कोर्ट में भरेंगे, मगर अपने कानूनी हक का इस्तेमाल करते हुए रिव्यू पिटीशन दाखिल करने की बात कही भूषण ने। लगता है अब ये मामला यहीं नहीं थमेगा। आगे देखते हैं ये मामला कहां जाकर रुकेगा।
सरकारी मुलाजिम वक्त से पहले किए जा सकते हैं रिटायर्ड, केंद्र सरकार ने जारी किया सर्कुलर। केंद्र सरकार ने तमाम अफसरों और मुलाजिमीन के कानून का जायज़ा लेने के लिए हिदायत जारी की है कि जो मुलाजिम 30 साल से ज़्यादा नौकरी कर रह चुके हैं, ऐसे लोगों को अब सरकार रिटायर्ड कर देगी। सरकार का कहना है कि ये कोई नया कानून नहीं है, बस पुराने कानून पर अमल किया जा रहा है। इस कानून के मुताबिक किसी भी सरकारी मुलाजिम को सरकार वक्त से पहले रिटायर्ड कर सकती है। इसके अलावा इन सरकारी मुलाजिम का रिकॉर्ड का भी जायजा लेने के लिए कहा गया है। जिनकी उम्र 55 से ज़्यादा हो गई है उन्हें अब घर जाना होगा। इस सर्कुलर को जारी करने का मकसद सरकारी मशीनरी को चुस्त और दुरुस्त बनाना है। इसमें कहा गया है कि जो सरकारी नौकर ठीक से काम नहीं करते उनको भी सरकार रिटायर्ड कर सकती है। सरकारी मुलाजिम को 3 महीने का नोटिस और 3 महीने की तनख्वाह देकर उन्हें घर भेज दिया जाएगा और उन्हें पेंशन मिलती रहेगी। अब इस कानून से उन मुलाजमीन का नुकसान होगा जिनको आखिरी सालों में प्रमोशन मिलता है। सरकार नए नए कानून सिर्फ जनता के लिए ला रही है। अच्छी बात होती अगर नेताओं को भी 55 साल के बाद रिटायर्ड किया जाता तो चुस्त और तंदुरुस्त नेता ही इस देश की उन्नति में अपना योगदान देते रहेंगे, मगर नेता तो मरने तक नेतागिरी करते रहते हैं। अब देखना है सरकारी नौकरों का इस पर क्या जवाब रहेगा। देश में कोरोना के हालात। भारत में पिछले 24 घंटे में 78,700 से ज़्यादा मरीज सामने आए हैं, जिसमें मरीजों की कुल संख्या बढ़कर पच्चीस लाख पैंतालीस हजार के पार हो चुकी है। पिछले 24 घंटे में 971 लोगों की मौत होने से अब देश में मरने वालों की कुल तादाद बढ़कर 64,500 के पार हो गई है। पिछले 24 घंटे में 56,000 से ज़्यादा लोग इस बीमारी को मात दे चुके हैं, जिससे देश में ठीक होने वालों की कुल संख्या बढ़कर 27,68,000 से ज़्यादा हुई है। अब ठीक होने वालों की तादाद का रिकवरी रेट बढ़कर 76.69% हुआ है, तो वहीं मरने वालों का आंकड़ा घटकर 1.82% हुआ है। अब ये तमाम आंकड़े ये बताने के लिए काफ़ी हैं कि देश में कोरोना से हालात ठीक हो रहे हैं, क्योंकि मरने वालों की तादाद घट रही है।
आज 31 अगस्त है। आइए जानते हैं दुनिया भर में आज क्या हुआ था खास। आज ही के दिन उन्नीस सौ सत्तानवे में ब्रिटेन की राजकुमारी डायना और उनके प्रेमी डोडी अल फयाद की एक कार दुर्घटना में मौत हो गई थी। उनकी कार एक फुटपाथ से जा टकराई। उस वक्त डायना की उम्र सिर्फ 36 साल की थी। 2005 में आज ही के दिन इराक की राजधानी बगदाद में अल आइमा पुल पर मची भगदड़ में 1000 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई थी। 1422 में आज ही के दिन हेनरी सिक्स सिर्फ 9 महीने की उम्र में ब्रिटेन के राजा घोषित किए गए थे। 1968 को आज ही के दिन भारत में two stage rounding rocket Rohini M S V one ने सफल उड़ान भरी थी। और खबरों के लिए देखते रहिए आपका अपना B news nation prime time India.